प्राचिन समय की बात है एक समुत्र के किनारे एक गुरू अपना आसरम बना कर रहा करते थे हजारों शिश्य उन से ज्ञान ग्रेंड करने के लिए दूर दूर से उनके पास आकर रहते थे गुरू का ज्ञान देने का तरीका भी बड़ा ही अनूठा था सुरुआत में वो अपने शिश्यों को उपदेशों के माध्यम से ज्ञान देते थे उसके बाद वो अपने शिश्यों को उस ज्ञान का अनूसरन करने के लिए कहते थे उस ज्ञान को अपने वहवारिक जीवन में उतारने को कहते थे एक बार उस आस्रम में एक समराट अपने बेटे को लेकर पहुँचा उस समराट ने उस गुरू से प्रार्तना की कि आप मेरे बेटे को अपने आस्रम में रहने दे और अपने तरीके से उसे ग्यान दें उसे इस आस्रम में बिल्कुल भी ऐसा नहीं लगना चाहिए कि वो किसी समराट का बेटा है उसे बिल्कुल साधारन शिश्यों की तरह ही ग्यान देने की किरपा करें गुरू ने मुस्कुराते हुए कहा कि समराट ग्यान इसी तरीके से लिया जा सकता है अगर तुम अपने आपको दूसरों से बड़ा समझोगे तो तुम ग्यान ग्रहन नहीं कर पाओगे अगर तुमें ग्यान ग्रहन करना है तो तुमें दूसरों की तरह अपने आपको साधारन समझना होगा यही ग्यान ग्रहन करने की सबसे पहली सीड़ी होती है तुम निश्चिंत रहो आज से तुम्हारे बेटे की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर रही ये कहकर गुरू समराट के बेटे को अपने साथ लेकर समुद्र के किनारे टहलने के लिए निकल गए आसरम के बाकी सभी बच्चे उस समराट को देख रहे थे समराट अपने बेटे को अपने रत पर बिठा कर लाया था जिससे सभी बच्चे समझ गए थे कि ये लड़का समराट का बेटा है इसी वज़े से आसरम के सभी बच्चे समराट के बेटे की तरफ आकरशित हो गए थे जब गुरू समराट के बेटे को लेकर समुद्दर पर टेल रहे थे तो समराट का बेटा अचानक फूट फूट कर रोने लगा क्योंकि अभी वो सिर्फ बारह वर्ष का था और बारह वर्ष की आयों में उसके पिता उसे अपने से दूर छोड़ कर चले गए थे ये सद्मा वो बच्चा सेहन नहीं कर पा रहा था वो नहीं समझ पा रहा था कि उसके पिता उसकी बलाई के लिए उसे उस गुरू के पास छोड़ कर गए है उसे रोते हुए देखकर गुरू ने कहा कि बेटा मैं तुमें चुप नहीं करूँगा हो सकता है कि आज मैं तुम्हारे आशु पोँच दू लेकिन कल तुम फिर अपने आपको अकेला पाओगे याद रखना जीवन में इनसान अकेला आता है और अकेला ही जाता है जितनी जल्दी जो इनसान इस बात को समझ लेता है वो उतनी जल्दी आत्मग्यान के रास्ते पर निकल पड़ता है गुरू ने अपनी बात आगे बढ़ाते हुए कहा कि जो इनसान अकेला रहना सीख लेता है वो ही खुद से प्यार कर पाता है और जो खुद से प्यार करना जानता है वो किसी के भी जाने का अफसोस नहीं करता क्योंकि वो खुद से ही प्यार करता है देरे देरे तुम आसरम के महौल में ढल जाओगे सुरुआत में तुमें समस्या सकती है लेकिन कुछ दिनों के बाद तुम इसे आत्म साथ कर लोगे उसके बाद तुमें यही जगह बहुत अच्छी लगने लगीगी यह जगह तुमें अपनी महल जैसी लगने लगीगी संद्या हो चली थी समुद्र के दूसरे छोर पर सूरज छिपने लगा था और अपनी लालीमा पूरे आसमान में बिखे रहा था बड़ा ही सुन्दर दिर्शे था और गुरू उस शिश्य को अपने साथ लेकर आस्रम में वापस लोट आए उस शिश्य को भी थुड़ी साथ वना मिली क्योंकि गुरू की आँखों में एक अभूत पूरू शान्ती जलक रही थी और जब हम किसी एकांत वासी गुरू की आँखों में वो शान्ती देख लेते हैं तो हमारे हिर्देपे से भी सारा भार हट जाता है मन एकदम निर्मल हो जाता है जब समराट का बेटा रात्री का भोजन करने के लिए भोजन कक्ष में पहुँचा तो आसपास के सभी शिश्य उसके पास आने लगे उन सभी को पता था कि ये समराट का बेटा है और अगर हम इससे दोस्ती कर लेते हैं तो उससे हमारा बहुत फायदा होने वाला है यही सोचकर आसरम के ज़्यादतर बच्चों ने उसे घेर लिया था बस कुछ बच्चे जो अकेले रहने का महत्तो समझते थे जो दिखावे में विश्वास नहीं करते थे वो उस समराट के बेटे के पास जाने की बजाए अपना पूरा ध्यान खाने पर लगा रहे थे और एकांत में बैठ कर अपना बोजन कर रहे थे कुछ दिनों के बाद समराट के बेटे की आसरम के ज़्यादतर बच्चों के साथ दोस्ती हो गई अब वो आसरम में उन बच्चों के साथ गूंगता उनी के साथ अपना ज़्यादतर समय बिता था आखिरकार समराट का बेटा था सुक्स्विधाओं में पला बढ़ा था आसपास बहुत से दास और तासिया होते थे आसपास अपने मित्रों से घिरे होना वही दिन्चरिया उसने इस आसरम में भी अपना ली थी ऐसा नहीं था कि गुरू को ये सब पता नहीं था पर गुरू उसे अलग तरीके से ग्यान देना चाहते थे बच्चों को ग्यान आप उपदेश देकर नहीं दे सकते उन्हें साक्षातकार कराना पड़ता है उसके बाद उन्हें वो बात समझाती है जो आप समझाना चाहते हैं गुरू को ये बात पता थी कि अगर मैं इसे बोल कर बताऊंगा तो ये कभी समझ नहीं पाएगा मुझे इसे दिखाना पड़ेगा इसे एहसास कराना पड़ेगा कि अकेले रहने से ही तुम अपने शक्तियों को जान पाओगे ये सीख देने के लिए गुरू एक दिन उस शिश्य को अपने साथ एक पाड़ी की चोटी पर ले गए पाड़ी पर पहुँचकर गुरू ने उस शिश्य से कहा कि अब तुम्हरा ग्यान पूरा हो चुका है बस एक आखरी रात तुम्हें यहां पर बितानी होगी उसके बाद अगले दिन शाम को मैं तुम्हरे राजमहल में तुमको पहुचा दूँगा वो बच्चा तो ये सुनकर बहुत खुश हो गया कि अब मैं वापस अपने राजमहल चला जाऊंगा फिर से मेरे दास और दासियां सारी भोग की वस्तुएं मेरे पास होंगी उस शिश्य ने गुरू से पूछा कि गुरू जी मुझे आज रात आप यहां बाड़ी पर क्यों छोड़ रहे हैं आखिर मुझे कौन सा आखरी ग्यान यहां से मिलेगा गुरू ने मुस्कुराते हुए कहा कि यहां पर चटान के पीछे तुमें चिपकर बैठना होगा यहां पर रोज रात को एक बाज आता है तुम्हें उस बाज को देखना है बड़ी गोर से देखना है हर गतिवीदी देखनी है और उस बाज को देखने के बाद अगले दिन अगर तुम उस बाज की खूबियां मुझे बता पाए तो मैं तुम्हें तुम्हें तुम्हारे राजमहल वापस बिजवा दूँगा और हां सुबह आने से पहले एक बात पर और ध्यान देना है एक चरवाहा यहां पर अपनी बेड़ों को चराने के लिए आता है तुम्हें उन बेड़ों की गतिवीदियां भी देखनी है याद रखना बाज की गतिवीदी रात को और बेड़ों की गतिवीदी सुबह अगर तुम दोनों की गतिविदी ध्यान से देख कर मुझे बता पाए तो तुम इस आसरम से हमेशा के लिए आजाद हो जाओगे तुम्हारा ग्यान पूरा हो जाएगा मैं तुम्हारे पिता को कह दूँगा कि ये बच्चा हमारे आसरम का सबसे ग्यानी बच्चा है ये कहकर गुरू अपने आसरम में वापस लोटाए और वो बच्चा वही पर उस चटान के पीछे खड़ा हुआ उस बाज का इंतिजार करने लगा काफी वक्त बीद जाने के बाद वहाँ पर एक बाज अपने बच्चों के साथ पहुचा समराट के बेटे ने पूरी रात उस बाज की गतिवी दी बड़े ही ध्यान पूरवक देखी और सुबह होने के बाद जब चरवाहा वहाँ पर अपनी बेडों को लेकर पहुचा तो उसने एक अभूत पूरू द्रश्य देखा उसने देखा कि वह बाज बेड के एक मेमने को अपने पंजों में दबाकर आसमान में उड़ गया उसने उस भेड के बच्चे का शिकार कर लिया था ये सारा दिर्शे देखकर वो बच्चा आसरम में वापस अपने गुरू के पास महुचा इससे पहले की गुरू से कुछ पूछते उसने गुरू को प्रणाम करते हुए कहा कि गुरु देव आप आसरम के सभी बच्चों को यहाँ पर बुला लीजे मैं सब लोगों को बताना चाहता हूँ कि मैंने क्या देखा जब आसरम के सभी बच्चे वहाँ पर पहुँच गए तो उस समराट के बेटे ने कहना शुरू किया कि मैंने अपने जिवन में बहुत से पक्षियों को देखा है लेकिन बाज उन सभी पक्षियों में से सबसे अदभुत और सबसे अलग होता है उदारण के लिए एक तोता हम सभी ने देखा है तोता बोलता तो बहुत है लेकिन कभी उचा नहीं उड़ पाता लेकिन एक बाज जो कि हर समय शान्त रहता है वो आकाश को भी छू सकता है उसमें आकाश को भी छू लेने का सामर्थ होता है जब भी एक बाज अपने शिकार को निश्चित कर लेता है तो वो उसी शिकार पर अपने नजरें कड़ाए रहता है चाहे वो कितनी भी उचाही पर क्यों ना हो चाहे कितना भी बड़ा तूपान क्यों ना जाए लेकिन उसकी नजर हमेशा अपने लक्षे पर स्थिर रहती है आज सुबह जिस बाज को मैंने देखा उसने हर भेड को अपना शिकार नहीं बनाया बलकि उस बेडों के जुंड में से उसने उस बेड के मेमने को अपना शिकार बनाया उस बाज की तरह हमें भी अपना ध्यान अपने एक ही लक्षे पर स्थिर रखना चाहिए चाहे कितनी भी अडचने क्यों ना है हमें अपना लक्षे स्पष्ट दिखाई देना चाहिए दस बीस अलग अलग लक्षों में अपनी उर्जा बरबाद करने की बजाए हमें किसी एक लक्षे पर पूरी एका गरता के साथ ध्यान देना चाहिए तीसरी बात जो मैंने उस बाज से सीखी और जो हम सभी को सीखने चाहिए वो ये है कि बाज कभी भी दूसरे पक्षी के साथ नहीं उड़ता वो हमेशा आकाश में अकेला उड़ता है इससे हमें ये सीख लेनी चाहिए कि हमें कभी भी छोटी सोचवाले लोगों के साथ नहीं रहना चाहिए आकिरकार हम भी वही बन जाते हैं जिनके साथ हम रहते हैं इसलिए या तो बड़ी सोचवालों के साथ रहो या फिर अकेले रहो क्योंकि जब हम अकेले रहते हैं तब ही हम खुद की ताकत और खुद की कमजोरियों को जान पाते हैं और अपनी ताकत को जानकर उसका सही इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन वो तब ही संबह होगा जब हम अकेले रहना सीखेंगे चोथी सीख जो हमें एक बाज से लेनी चाहिए कि एक बाज हमेशा अपने सीमाओं से उपर उठकर उड़ता है जब तूफान आता है तो हर एक पक्षी अपने गोंसले की तरफ भागता है खुद को छुपाने की जगए डूड़ता है लेकिन बाज ऐसा कुछ भी नहीं करता वो खुद की सीमाओं को तोड़कर बादलों से भी उपर उड़ने का प्रयास करता है हवाएं उसे थपेडे मारती हैं पंक उसके भारी हो जाते हैं पानी और धूल की वज़े से उसे कुछ दिखाई नहीं देता लेकिन वो फिर भी आसमान की तरफ उड़ता रहता है और अंततय बादलों से भी उपर निकल जाता है और वहाँ तब तक उड़ता रहता है जब तक मौसम ठीक नहीं हो जाता अपने सीमाओं को सिर्फ इसलिए तोड़ पाता है क्योंकि वो समस्या के आने पर उससे गबराता नहीं है उससे डर कर बचने का प्रयास नहीं करता बलकि एक सकारात्मक नजरिये के साथ उसका सामना करता है जीवन में चाहे कितनी भी अड़चने क्यों ना आए हमें उन अड़चनों से लड़ना चाहिए ना कि उनसे डर कर कहीं छिप कर बैठना चाहिए बहदूर तो वो लोग होते हैं जो तूफानों से टकरा जाते हैं कायर तो अपने घर में अपने खोंसले में अपनी जगह डूंड कर बैठ जाते हैं पांचवी बात जो हमें एक बाज से सीखनी चाहिए कि बाज कभी भी अपने गोंसले में गास के कोमल तिनके नहीं रखता जो तिनके कोमल होते जाते हैं वो उन्हें निकाल कर फिंकता रहता है उसी तरह चाहे कितनी भी आराम दायक जिंदगी आपको मिली हो लेकिन उस आराम से उपर उठकर अपने आलस्से को तोड़ कर जिवन में मेहनत करते रहना चाहिए जिवन में पसीना बहाना चाहिए शारेरिक मेहनत करने चाहिए अपने गोंसले से कोमल तिनके उठा कर फिंक दो और आज ही अपने आलस्से को तोड़ कर निकल पड़ो भी जुन्ड बना कर शिकार करते हुए देखा जा सकता है लेकिन बाज हमेशा अकेला शिकार करता है क्योंकि वो जानता है कि भीड खोसला तो देती है मगर साहस चीन लेती है आदमी को हमेशा अकेले ही आगे बढ़ना होता है यही कारण होता है कि वो जल थल और नब सभी उम्र लगबग 70 साल की होती है, लेकिन 40 साल में ही उसका शरीर बूड़ा हो जाता है, नाखुन उसके पैरों में दसने लगते हैं, पंक उसके शरीर में चिपक जाते हैं, उसकी चोंच मुड़ जाती है, उसका शरीर भारी हो जाता है, ऐसी स्थिती में शिकार करना तो क्या, उड़ने की भी हालत नहीं रहती उसकी, ऐसे में उसके पास सिर्फ दो विकल्प होते हैं, पहला या तो वो खुद की इस अवस्था को स्विकार कर ले और बूखा प्यासा मर जाए, या किसी दूसरे जानौर का शिकार बन जाए, और दूसरा विकल्प ये होता है, कि वो 6 म ही ने एक बहुत ही दर्दनाक प्रिकरिया से गुजरे और खुद को फिर से पहले जैसा मजबूत बना ले, लेकिन बाज तो बाज है, वो दूसरा विकल्प चुनता है, इसके लिए वो खुद को एक बहुत ही उचे पाड़ पर ले जाता है, जहां वो पहले अपनी चोच स पर अपनी चोच को पटक पटक कर तोड़ देता है, और इस लहुलुहान अवस्था में खुद को दूसरे जानवरों से चुपाता फिरता है, अगले 6 महिने तक वो इसी दर्दनाक प्रिकरिया से गुजरता है, और इंतजार करता है नई चोच, नई पंक और नए पंजों क तब फिर वो अपनी नई जिन्दगी सुरू करता है, और निकल पड़ता है अपने शिकार पर, और अगले 30 सालों तक फिर से राज करता है, इसलिए समय आने पर हमें भी अपनी पुरानी आदतों को छोड़ना पड़ता है, और कुछ नया सीखना पड़ता है, समय के साथ ब बेड़ों की विशेशता बताते हुए कहा, कि बेड़ हमेशा जुंड में चलती है, उन्हें जुंड में एक साथ चलने से हिम्मत मिलती है, लेकिन जैसे ही उन पर शिकार होता है, वैसे ही वो बेड़ दित्तर बित्तर हो जाती है, और उस पूरी बेड़ में से एक भी यकीन नहीं करना यकीन करना तो खुद पर करना क्योंकि बुरा समय आने पर वो भीड कब दित्तर बित्तर हो जाएगी आपको पता ही नहीं चलेगा गुरू को प्रणाम करते हुए समराट के बेटे ने अपने गुरू से कहा कि गुरू देव अगर मुझसे कोई सीख रह गई हो तो किर्पा करके आप बताने की किर्पा करें गुरू ने सभी बच्चों को संबोधित करते हुए कहा कि ये सभी बातें जो अभी इस बच्चे ने बताई है सब सही है लेकिन ये सारी खुबियां आप लोगों में तभी पैदा हो पाएगी जब आप अकेले रहने का भ्य आपने देखा होगा कि बाज कभी भी किसी दूसरे पक्षी के साथ नहीं रहता नहीं किसी के साथ अपनी जोड़ी बनाता वो आसमान में अकेला उड़ता है और अकेला उड़ने की वज़े से वो अपनी ताकत और अपनी कमजोरियों को जान पाता है इसके बाद गुरू ने अपनी बात खत्म करते हुए कहा कि मैं आज रात इस समराट के बेटे को इसके राज महल में छोड़ने के लिए जा रहा हूं क्योंकि इसकी सीख यहां पर पूरी हो गई है और यह कहकर गुरू उस समराट के बेटे का हाथ पकड़कर राज महल की रवाना हो गए और बाकी के सबी बच्चे उन्हें पीछे से जाते हुए देखते रहे तो दोस्तों कैसी लगी ए कहानी आपको कमेंट शेक्शन में जरूर बताना और अच्छी लगी हो तो इस सेनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर प्रेस कर देना त तब तक के लिए अपना ख्याल रखें